Hello students, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप बहुत ही अच्छी होंगी तो आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं EMS BAC Nursing 2025 में यह दि आप BAC Nursing course करना चाहते हैं आप BAC Nursing के top colleges में admission लेना चाहते हैं तो इस वीडियो हम discuss करेंगे कि आपका exam pattern क्या रहेगा EMS की जो top colleges है EMS Delhi की हम बात करेंगे यहाँ पर कि EMS Delhi में कितना minimum आपको score करना होगा और किस तरह से आपको उस score तक पहुँचना होगा सारी detail information आज इस वीडियो हम देने वाले हैं तो चलिए आज की इस वीडियो को पर start करते हैं सबसे पहले आप चलिए को subscribe कर लो अब तक आएगा ठीक है इस exam का entrance exam कब होता है और इसकी application form कब आएगी इसकी हम discussion करेंगे and then हम बात करेंगे exam pattern exam pattern का मतलब यह होता है कि exam किस तरह की questions आते हैं कितने questions की subject से पूछे जाते हैं negative marking क्या रहती है उसके साथ ही साथ आपका यहाँ पर total time duration exam में कितना मिलता है exam modes में कौन से mode में होता है सारी detail information आज इस video में मिल जाएगा okay उसकी बात total aims Delhi में इस video में only aims Delhi का discussion करेंगे comment box में जुरू बताए कि आपको कौन सी colleges के बारे में यहाँ पर जानना होगा उसके बारे में मैं आपको वीडियो प्रवाइड करवा देंगे okay total aims Delhi में कितना seat है okay उसके साथ यह साथ safe score for selection आपको यहीदी aims Delhi में selection लेना है admission लेना है तो minimum 100 नमर का जो आपका paper होता है उसमें से आपको कितना score चाहिए होगा जिससे कि आपको easily aims Delhi का seat है वो alert हो जाए okay उसके बार aims Delhi में selection कैसे होगा किस तरह से अपनी preparation करना है किस तरह से अपने score को वहाँ तक पहुचा रहा है जिससे कि आपका इस साल 2025 में आने वाले साल 2025 में आपका selection हो जाए चलिए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले यहाँ पर discussion करेंगे exams pattern के बारे में okay exams pattern के हम यहाँ पर बात करेंगे उससे पहले हम देख लेता है कि आपका application form date कब आएगा और exam date है वो कब है ठीक है application form date की बात करें तो यहाँ पर आपका second week of fab में okay second week of fab में आपका जो है application form है वो release कर दिया जाएगा उसके बाद में एक्जाम डेट की बात करें तो एक्जाम डेट ओफिशली अनौस्मेंट हो चुकी है क्योंकि एम्स के दुवारा एक साल पहले क्लेंडर जारी किया जाता कि इस साल दो हजार पच्चिस में कब एंटरेंज एक्जाम होने वाले हैं तो एक जून का ओफिशल डेट है में भी हो सकता है इसमें थोड़ा बहुत करेक्शन हो लेकिन यह आपके जून के फर्स्ट और शिकंड वीक में एंटरेंज एक्जाम होने वाला यदि आप नीट की परपरेशन कर रहे हो तो साथ में इसकी परपरेशन भी स्टार्ट कर दीजेगा यहां पर अप्लिकेशन फ़र्म के आपने बात कर लिए अब थोड़ा सा एक्जाम पेटरं के बारे में डिस्कुसन कर लेते है exam mode की बात करें तो यह exam आपका online mode में होता है offline में यह exam नहीं होता online mode में मतलब computer based test आपका लिया जाता है इस तरह से आपका entrance exam होता है उसके बाद में paper medium की बात करें तो paper medium इसमें Hindi and English यह काफी student जो गवराते हैं कि बहिया English में क्या paper आएगा या Hindi में आएगा तो दोनों both language में आपका यह paper आता है total questions की बात करें तो यहाँ पे आपका total questions है वो biology में 30 questions आएगे chemistry में 30 questions physics में आपका 30 questions आएगा उसके साथ ही साथ यहाँ पे आपके जो और questions आने वाले है उसमें आपका यहाँ पे आप देख सकते हो physics के आपके 30 questions आने वाल है उसके साथ यहाँ पे आपके discussion करेंगे और भी सारी चीजे जिसे जीकी का तो general knowledge को आपको सभी student को पताओगे general knowledge के 10 questions है वो पूछे जाएंगे इस तरह से आपके जो total है वो 100 questions है वो MBSC energy में आपसे discuss किये जाएंगे इस चीज आपको clear हो चुकिए कि 100 questions है वो आपके आएंगे अब total time duration आपको कितना मिलता है मतलब उस paper को solve करने के लिए आपको minimum कितना time दिया जाएगा तो उसमें आपको minimum 120 minute इसका मतलब है आपको 2 गंटे आपको minimum दिये जाएंगे इस चीज आपको clear हो चुकिए काफिस्टेंट्स negative marking के बारे पूछते है तो negative marking वहाँ पे रहेगा 1 by 3 1 by 3 का मतलब यह होता है कि आप 3 questions गलत करते हो तो आपके 3 नमर है वो minus हो जाएंगे और इस आप 1 question सही करते है तो आपको 1 नमर मिल जाएगा टोटल आपका पेपर होता है वो 100 नमर का पेपर होता है जिसमें 100 question ही पूछे जाते हैं पर यह question एक नमर का होता है यह चीज आपको clear हो चुकिए syllabus की बात करें तो syllabus की वीडियो पे ने अलरेड़ी पहले बना दिये है उसकी link आपको हमारे playlist मिल जाएगा उसमें जाके देख सकते हूँ उसमें syllabus की बात करें तो आपको हमेशा follow करने है old NCRT 11-12 का old NCRT आपको follow करना है जो syllabus old NCRT में दिया हुआ है वही आपका आएगा new NCRT में नहीं आएगा जो neat का syllabus है वो new NCRT follow करता है बढ़ एम्स में old NCRT follow किया जाता है यह चीज आपको clear हो चुकी है उसकी बाद में हम और सारी चीजे discuss कर लेंगे यहाँ पर सबसे पहले हम total seat matrix की बात कर लेता है कि AMS Delhi में कितना seat है हम सारी colleges की बात नहीं कर रहे है only AMS Delhi के हम बात कर रहे है तो AMS Delhi में general category में यहाँ पर जो total seat है वो आपका यहाँ पर सहती seat है EWS में 9 seat है OBC MCL में 25 seat है SC में 13 seat है और SD में 7 seat है इस तरह से आपका total है जो इनके लाव जो बच्चवी seat है वो आपकी PWD category का seat रहेगा और जो बचावा है वो PWD category का बचावा seat रहेगा total आपका जो seat है वो 96 seat आपका यहाँ पर है तो 96 seat हो पर admission होता है EMS Delhi में इस चीज आपको clear हो चुकिए उसके बाद में हम यहाँ पर बात कर लेता है थोड़ा सा हम discuss करेंगे यहाँ पर test series के बारे में हमारे channel के दोबार आपको test series दिया जाएगा उसमें आप join हो सकते हो जिसमें आपका यहाँ पर schedule हमने तयार कर दिया है month by month आपको schedule मिल जाएगा जिसमे weekly test series रहेंगे उसके साथ ही साथ food syllabus test रहेगा unit device आपका test रहेगा उसके साथ ही साथ both medium है यदि आप Hindi medium है तो भी आप test series जोइन कर सकते हो उसके साथ ही साथ daily quiz series आपका चलने वाला है quiz का मतलब ही होगा कि आप telegram पे आपको questions मिलेंगी most important जो exam में पूछे जा सकते हैं उसके साथ ही साथ whatsapp group आपको मिलेगा इन सब की link आपको हमारे description में मिल जाएगी वहाँ join कर सकते हो whatsapp group join कर सकते हो और description में आपको हमारे whatsapp group का link मिलेगा instagram का भी मिल जाएगा उसके साथ ही साथ telegram का भी मिल जाएगा जहाँ पे आपको daily quiz होंगी जो आपका 15 November से start होने वाली है ok इस test series को कैसे join कर सकते हो तो इसके लिए आपको हमारे यहाँ पर screen पे नमर चल दिख रहे होंगे आपको यह नमर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर contact कीजी एपका link मिल जाएगा उसके बाद payment इसमें कितना लगने वाला है यह आपका लगबग 7 महिनी का जब तक आपकी exam नहीं होगी एक जून तक आपका valid रहेगा यह test is तो यहाँ पर आपको दिकत नहीं आएगी वही question आपकी पूछे जाएगी जो हमाने test reads में आने वाले है लास्ट यह भी लगबग 70% questions है वो हमारे test reads से आये थे लगबग वही language रहेगा थोड़ा बहुत language में corrections आ सकते हैं बट questions है, topic है उसी में से पूछा दाएगा तो यहीं आपको हमारे test reads जोइन करना हो तो यहाँ पर screen पर नमर चल रहे है उससे आपको ट्रेट कर लीजिए सारा सब कुछ schedule वगरा सब कुछ मिलेगा 15 November से start होने वाली है offer आप सभी के लिए है 99 रुपीज में आपको यह test reads अवलेबल हो जाएगी 35 आपका test reads का schedule किविज उसके साथ के साथ सभी चीज़े आपको दी गई है अब यहाँ पर time duration भी आपको मिल जायागा कि हमारे test reads जब वो कब से start होगी 15 November से start होने वाली है जो आपके exam तक ही आपका valid रहेगा उके उसके बाद सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते test reads का वीडियो uploading होगी उसका 8 बजे आपका वीडियो uploading होगा उके उसके बाद Sunday को full sleep टेस्ट रहेंगे जिसमें 3 pattern में 3 time duration में आपका वीडियो मिलेंगे जिसमें 8,1,7 साम को 7 बज़ तक वीडियो मिलने वाले है उसके बाद Telegram पे quiz होगा रोज साम 8 बजे रात को 8 बजे आपको quiz चलेगा उसके बाद morning में 7 बजे WhatsApp ग्रूप पे quiz चलने वाला है तो इस तरह से आप अपनी preparation कर सकते हो जहाँ पे most important questions है वो आपको दिये जाएंगे लगबग यहाँ पे आप जान सकते हो कि 5000 most important questions दिये जाएंगे यहाँ आप अपना proper score follow करेंगे तो आपका 100% यहाँ पे selections हो जाएगा कोई नहीं रोख सकता है आपका selection यहाँ आप proper follow करेंगे हमें proper हमारी videos लेखेंगे तो सारी information चाहिए वो application form से लेके exam fratern से लेके negative marking से लेके उसके साथ ही साथ कैसे आप अपना score improve कर सकते हो सभी चीज़ों में हमारे channel पे आपको videos मिलेंगे जो आपको लिए काफी helpful रहने वाला है चलिए सबसे पहले यहाँ पे cut off की हम बात कर लेते हैं यदि आपका इतना score होगा तो आपका 100% सेलेक्शन है वो AMS देले में हो जाएगा यदि आप EWS के tree से belong करते हो तो यहाँ पे यदि आपका 80 plus score है तो यहाँ पे आपको maximum chances है कि यदि आपके पास EWS का central government का certificate रहेगा तो 80 नमर पे आपको AMS देले का college है वो alert हो जाएगा ओके OBC NHL की बात करे तो यह भी आपको 80 plus score करना होगा तभी आपके chances रहेंगे कि आपको AMS देले की seat alignment हो जाए SC की बात करे तो 75 के score पे आपको chances रहेगा कि आपको AMS देले मिल जाए ST की बात करे तो 72 के score पे आपको chances रहेगा कि आपको AMS देले का seat मिल जाए तो इस तरह से आपका cutoff रहने वाला है 2025 में I hope समझ में आ चुका होगा और इधी आपको testory join होना तो यहाँ पे WhatsApp ग्रूप पे टेलिग्राम पे कहे भी आप message कर सकते हो यहाँ आपको number screen पे दिख रहे हैं वहाँ पे आप बात कर सकते हो discussion कर सकते हो ओगे यहे मारे WhatsApp नमर है इसमें आप discuss कर लीजे कि testory join होना है 15 नौबर से start होने वाली है एक जून तक आपके testory जलेगा एक महिने में आपका 7 है वो unit wise test होंगे फुल syllabus के past test होंगे जिससे आप अपना score improve कर सकते हो यहीं उनक्यूसंस को भी solve करेंगे और उनको cooperate करके अपना syllabus कवर करेंगे तो 100% आपका selection हो जाएगा चलिए मिलते आपको next वीडियो में तब तक लिए बाइ-बाइ-टेक्या